उत्तराखंड में मैं बात करूं तो तीन प्रकार का बुरांस मैंने देखा है। एक ये रेड हो गया, एक बैंगनी कलर का होता है। यूं ही उत्तराखंड को धरती का स्वर्ग नहीं कहा जाता। यहाँ पे ऊंचे ऊंचे हिमालय है, तो यहाँ पे हिमालय की गोद में बसे बांज और बुरांस सरी के वृक्ष हैं जो इस धरती की सुंदरता को चार चांद लगा देते हैं, बढ़ा देते हैं। जी हाँ, नमस्कार, मैं हूं शैलेंद्र सकलानी और आज मैं पहुंचा हूं जखोली ब्लॉक के चिरबेट्टा में। चिरबेट्टा से लगभग पाँच किलोमीटर का ट्रैक और आप पहुंच जाते हैं पटांगणी के सौड़ में। और यहाँ पे आके जो हृदय इतना गदगद होता है, और जैसे कि आप देख रहे होंगे मेरे हाथ में ये बुरांस का एक गुच्छा है और ये जो सौड़ है, जो ये पहाड़ी है, चारों तरफ आप देखेंगे तो बुरांस के पेड़ों से घिरा हुआ है। और इस समय बसंत ऋतु है और हमें पता है कि बसंत ऋतु में पूरी जो सृष्टि होती है वो परिवर्तन लाती है अपने आप में। और इस समय आप ऊंचे हिमालय की तरफ जाएंगे तो वहाँ आपको बुरांस के पुष्प नजर आएंगे, अगर आप नीचे जाएंगे तो वहाँ आपको प्यूली के फूल नजर आएंगे। तो इसलिए ये सबसे अच्छा टाइम है कि आप हिमालय की ओर आएँ और इन बुरांसों की इस इनकी सुंदरता को देखें और इन साथ साथ में इनका टेस्ट भी लें। मैं थोड़ा बता देता हूं कि उत्तराखंड राज्य का जो राज्य वृक्ष है वो बुरांस है, नेपाल का जो राष्ट्रीय वृक्ष है वो बुरांस है और हज़ार से ज़्यादा स्पाइसेस बुरांस की पूरी धरती में पाई जाती है। उत्तराखंड में मैं बात करूं तो तीन प्रकार का बुरांस मैंने देखा है। एक ये रेड हो गया, एक बैंगनी कलर का होता है, एक वाइट कलर का होता है। ये तीन मैंने देखे हैं, बाकी और भी होते होंगे, लेकिन जो सबसे ज़्यादा वैल्यू जिसका है वो इस रेड बुरांस का है, क्योंकि इस इसमें बहुत जूस होता है। और जैसे कि हम आज सुबह ट्रैक पे चले थे तो हमारे पास हमने सुबह ब्रेकफास्ट किया था, उसके बाद हमने कुछ भी नहीं खाया, लेकिन अभी हमने यहाँ पे दो चार फूल जो है बुरांस के खाए हैं। ऐसे लगता है कि पेट में अभी बहुत सारा खाना चला गया। इसमें बहुत सारा जूस होता है और न्यूट्रिशन वैल्यू इसकी बहुत ज़्यादा है। तो इसका जूस आप अक्सर जब उत्तराखंड में आते हैं तो आप देखते होंगे कि जगह जगह बुरांस का जूस दुकानों में बिकता है, तो यही बुरांस है वो जिसका वो जूस निकालते हैं। दूसरा, हम पहाड़ी लोग इसकी चटनी बनाते हैं, जैसे अचार टाइप का पीस के इसको मिक्सी में या यहाँ पे पत्थर में पीस के इसकी बहुत सुंदर चटनी बनती है। इसमें हनी ऐड कर लेते हैं और कुछ स्पाइसेस आप ऐड कर सकते हैं। रेमड़ी इसकी बहुत सुंदर बनती है जो हमारा पहाड़ी, उसमें नींबू और ये बुरांस के फूल मिला के थोड़ी सी मलाई और थोड़ा उसमें हनी डाल के वो बहुत टेस्टी होता है। लेकिन जो सबसे सुंदर मुझे लगता है कि ये पहाड़ आजकल जो है बुरांस के पेड़ों से, फूलों से आच्छादित है। और ये बता देता हूँ कि आप जखोली ब्लॉक के चिरबटिया में जरूर आएगा, जो कि रुद्रप्रयाग डिस्ट्रिक्ट का एकदम सीमांत एरिया है, टिहरी डिस्ट्रिक्ट से लगा हुआ, और बहुत ही खूबसूरत यहाँ पे स्लोप है। सर्दियों में यहाँ पे दो तीन फीट बर्फ़ गिरती है। लगभग चौबीस सौ मीटर की ऊंचाई पर विराजमान ये पटांगणी का सौर एक अद्भुत और प्राकृतिक नज़ारे को समेटे हुआ है। बहुत बहुत धन्यवाद।